नमस्कार, प्रणाम सभी साथी को। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, बिहार में बड़ी वैकेंसी जो beltron की तरफ से डाटा एंट्री ऑपरेटर की निकल के आ गई है। तो दोस्तों, आप लोग भी 2024 में beltron में जॉब करना चाहते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के पोस्ट पे, तो आपके लिए दोस्तों अच्छी खबर है। तो दोस्तों आपके लिए अच्छी खबर है क्योंकि beltron की ओर से 20 फरवरी से डाटा एंट्री ऑपरेटर की न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग अगर इच्छुक है डाटा एंट्री ऑपरेटर के पोस्ट पे जॉब करने के लिए, बिहार में अलग अलग जिला में अलग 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 जिलों में आपको अलग अलग डिपार्टमेंट में ये ज्वाइनिंग दिया जाएगा। तो उसका 20 फरवरी से आपको रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही उसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है तो आपको इस चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं दोस्तों कि आप ऑनलाइन तो कर लेंगे, लेकिन उसका तैयारी आप किस प्रकार से कर पाइएगा। तो आज मैं इस चैनल के माध्यम से लेकर आया हूं आपके लिए, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन होता है वो दोस्तों आपको रामबाण साबित होता है। आप कोई भी एग्जाम में अगर आप बैठते हैं तो उसके लिए। तो आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, हमारे पास दोस्तों बता दूं कि टोटल जितना भी 2019 से लेकर के और अभी तक beltron की ओर से आयोजित हुई है एग्जाम, जो टोटल 60 नंबर की पूछती है एमसीक्यू टाइप्स का कंप्यूटर से रिलेटेड, तो उसका हम इस चैनल के माध्यम से आपको क्लास कराने वाले हैं। और दोस्तों बता दूं कि अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जुड़ करके और रिक्वेस्ट कीजिएगा कि हमको पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन चाहिए, तो आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये आपको 10 डेट का ये question paper है। तो टोटल 2019 की अगर बात करें तो आपको 12 दिन में जो है वो आपको 12 दिनों तक इसका एग्जाम चला था, जिसका टोटल जो है वो आपको मेरे पास क्वेश्चन उपलब्ध है। तो एक दिन में जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं 3 सीटिंग में जो है वो एग्जाम हुआ था। तो यहाँ आप देख सकते हैं 9 से 10 यानी 1 घंटा का जो है वो आपको क्वेश्चन होता है पेपर। उसमें 12 10 12 2019 का ये डाटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट के लिए जो है वो आपको टोटल 60 क्वेश्चन का यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ क्वेश्चन है। इसके बाद जैसे ही आप नीचे आएंगे 60 क्वेश्चन ये खत्म होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं 59 यानी इसका लास्ट क्वेश्चन और 60 यहाँ लास्ट हो गया। और यहाँ पे इसका सेकंड सीटिंग का जो है वो आप देख सकते हैं 12 से 1 बजे का जो है वो आपको question paper नीचे आपको मिल जाएगा। इसी तरह से इसका ये 60 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और इसके बाद लास्ट में यानी तीसरा सीटिंग जो इसका एग्जाम हुआ है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा, जैसे ही ये 60 क्वेश्चन पूरा होता है तो।
तो दोस्तों ये सेकंड सीटिंग का भी आप देख सकते हैं, ये हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों में आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उनसठ और साठ में यहाँ क्वेश्चन खत्म हुआ। और इसका तीसरा जो है वो तीन बजे से चार बजे तक जो इसका एग्जाम हुआ था दस बारह दो हज़ार उन्नीस का, यानी आपको एक पीडीएफ में आपको तीनों सीटिंग का जो है वो क्वेश्चन जो है वो आपको साठ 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 करके उपलब्ध है। तो आज के इस वीडियो में हम फर्स्ट सीटिंग वर्क का जो साठ क्वेश्चन है उसको देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप लोगों को बता दूं कि आप तैयारी जो है वो आप किस प्रकार से कर सकते हैं, क्योंकि टाइपिंग का एग्जाम तो है वो आपको हर कोई टाइपिंग का प्रैक्टिस करके निकाल लेगा, लेकिन अच्छा कंटेंट जब तक आपको नहीं मिलेगा तब तक आप क्वालिफाई जो है वो फर्स्ट स्टेप में ही छटा के बाहर हो जाएगा। तो इसलिए आपको 60 क्वेश्चन में कम से कम 30 नंबर जो है वो आपको लाना पड़ेगा। इसके बाद आपको टाइपिंग टेस्ट में बुलाया जाएगा। अगर आप 60 में 30 नंबर नहीं लाते हैं तो आप जो है वो दोस्तों अगर 60 में अगर आपका 30 मार्क्स नहीं आता है तो उसी समय आपको बाहर कर दिया जाएगा, यानी आप टाइपिंग के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो इसलिए आपको जो है अच्छा कंटेंट यानी प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन से बढ़ के और कुछ नहीं हो सकता है। आप यकीन मानिए कि टोटल 12 दिनों में यानी एक दिन में तीन जो है सीटिंग में एग्जाम हुआ, तो इस तरह से बारह तिया छत्तीस जो है वो आपको हमारे पास सेट है। और छत्तीस सेट में साठ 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 करके आप सोच लीजिए कि टोटल कितना क्वेश्चन हो जाएगा। तो अगर ये टोटल क्वेश्चन आप एक बार देख सकते हैं, देख लीजिए, पढ़ सकते हैं और थोड़ा भी याद कर लीजिएगा तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम ये दस बारह दो हज़ार उन्नीस का नौ से दस का जो सीटिंग था उसका टोटल साठ क्वेश्चन देखने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका सेकंड सीटिंग और थर्ड सीटिंग में जो एग्जाम हुआ था उसका हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो अगर ये आपको पीडीएफ टोटल चाहिए तो आप टेलीग्राम से जुड़ के भी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन जो है instruction decoder is a part of the. तो दोस्तों आपको बता दूं कि ये beltron जो है वो आपको क्वेश्चन जो पूछती है वो आपको टोटल प्रैक्टि है ना प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है वो आपको पूछने के काम करती है। तो आपको जैसे ही ये साठ क्वेश्चन देखेंगे तो आपको अनुभव हो जाएगा कि किस तरह से ये किस पैटर्न पे क्वेश्चन को पूछता है। तो इसका जो सिलेबस का पैटर्न है वो आपको N I S N I O S data entry operator के तीन सौ छत्तीस कोड के अनुसार ही ये आपको ये एमसीक्यू टाइप्स का जो है वो क्वेश्चन पूछती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आप देख सकते हैं तो दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा instruction deductor is a part of the, यानी कह रहा है कि इंस्ट्रक्शन डिडक्टर जो है वो किसका पार्ट है। पहला ऑप्शन कह रहा है कैच का, और दूसरा सीपीयू का, और तीसरा कंट्रोलर, और चौथा एचडीडी यानी हार्ड डिस्क ड्राइव का। तो इसका जो है वो सही आंसर आप देख सकते हैं सीपीयू होगा, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो इस तरह से पहला का आंसर जो है वो आपको दो नंबर सीपीयू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा दूसरा क्वेश्चन कि the term gutter margin in MS Word indicates. ये एमएस वर्ड का क्वेश्चन है और इसमें आप देख सकते हैं कह रहा है कि gutter margin, term gutter margin जो होता है एमएस वर्ड में वो क्या चीज इंडिकेट करता है। तो इसका सही आंसर आप देख सकते हैं margin add to the binding side, यानी यहाँ पे आपको जो मार्जिन ऐड होता है बाइंडिंग साइड में, तो वो इसका सही आंसर आपको दो नंबर हो जाएगा। इस तरह से तीसरा क्वेश्चन यानी नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं find the invalid view option in MS PowerPoint 2016, यानी ये पावर पॉइंट का क्वेश्चन 2016 से है जो वो अक्सर पूछा जाता है, चाहे वर्ड हो, एक्सेल हो, MS Word, PowerPoint, Excel, ये तीनों आपको 2016 से ही अधिकतर जो है वो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो कह रहा है कि फाइंड द यानी खोजिए इनवैलिड व्यू ऑप्शन को, इनवैलिड जो ऑप्शन है उसको आपको एमएस पावर पॉइंट 2016 में क्या है, तो व्यू ऑप्शन में आपको normal, side shutter, reading view जो है वो आपको नहीं दिखेगा, ये आपको पेज जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से इसका सही आंसर चार नंबर पेज हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि what is the full form of DDL, यानी डीडीएल का फुल फॉर्म क्या होगा। तो इस तरह से इसका चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, डेटाबेस लिंक लाइब्रेरी और डायरेक्ट लेयर लिंक, तीसरा डाटाबेस लेयर लाइब्रेरी, और इसका चौथा यानी जो सही आंसर है वो आपको डायनेमिक लिंक लाइब्रेरी जो है वो आपको होता है किसका, डीडीएल का। यानी डीडीएल का फुल फॉर्म क्या होगा, डायनेमिक लिंक लाइब्रेरी। तो इस तरह से ये आपका देख सकते हैं क्वेश्चन का पैटर्न जो है वो आपको किस तरह से है। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट आपको पांच नंबर की बात करें तो what is the limit of maximum number of row in MS Excel 2016। यहाँ पे आपको दोस्तों बताया जा रहा है कि वर्ड एमएस 16 में यहाँ मैक्सिमम नंबर ऑफ रो का यानी अधिक से अधिक रो का जो संख्या है वो आपको एमएस एक्सेल 2016 में कितना है, कितना हो सकता है। तो यहाँ पे आप लोग इसको रट लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट यानी वीवीआई क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन जो है वो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि एमएस एक्सेल 2016 में मैक्सिमम रो की जो है वो संख्या कितना होता है। तो दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर जो है वो आप लोग रट लेंगे। कितना होता है मैक्सिमम रो की संख्या, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो छह नंबर में आप देख सकते हैं कि the main mail merge document, यानी मेल मर्ज का मेन डॉक्यूमेंट जो है वो आपको क्या होता है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा directory, letter, envelope, labels, emails. तो ये इसका जो है वो आपको दो नंबर जो है वो ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरह से नेक्स्ट सात नंबर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं file organisation referred to the, यानी जो फाइल होता है उसको ऑर्गेनाइजेशन रेफर्ड जो है वो आपको किसके द्वारा किया जाता है, तो logical structure of the record के अनुसार जो है वो आपको इसका फाइल का ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपको किया जाता है। इसका चार नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको सही हो जाएगा। इस तरह से चार नंबर ऑप्शन जो है वो आपको इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आठ नंबर की बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट आठ नंबर में आप देख सकते हैं कि dash is the default page of orientation in M X power point, यानी ये power point M X power point में जो है वो आपको इसका ओरिएंटेशन जो है वो आपको किस तरह से होता है पावर पॉइंट का, लैंडस्केप में होता है, लेफ्ट स्टैंडर्ड होता है, या फिर पोर्ट्रेट मोड में होता है, या फिर राइट स्टैंडर्ड होता है। तो ये आपको एम एक्स पावर पॉइंट में जो है वो आपको हमेशा ये लैंडस्केप में ही में लैंडस्केप में ही में आपको देखने को मिल जाएगा। इसका सही ऑप्शन लैंडस्केप हो जाएगा। नेक्स्ट नौ नंबर की बात करें तो यहाँ पे find out the option that is not available in number group under home menu in M X Excel 2016। कहा जा रहा है कि क्या चीज है जो नहीं अवेलेबल है नंबर ग्रुप ऑफ अंडर, यानी ये एम एक्स एक्सेल 2016 में आपको जो अंडर होम मेनू में है वो आपको नंबर जो है कौन सा है नंबर जो आपको नहीं अवेलेबल है, तो इसका right answer decimal point style जो है वो आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका इस तरह से नौ नंबर जो है वो आपको डेसिमल पॉइंट स्टाइल जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दस नंबर की बात करें, नेक्स्ट दस नंबर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the top left most corner of the M X Word 2016 screen layout has the menu button called, यानी जो सबसे टॉप लेफ्ट मोस्ट कॉर्नर पे आपको एम एक्स वर्ड 2016 में स्क्रीन लेआउट पे आपको देखने को जो मिलता है वो आपको मेनू बटन कॉल, उसको हम क्या कहेंगे, उस मेनू को हम क्या चीज कहते हैं जो सबसे मोस्ट कॉर्नर पर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तो उसको हम फाइल कहते हैं। होम टूल्स मेनू नहीं कह के आपको इसको हम फाइल्स के नाम से आपको जाना जाता है। नेक्स्ट हम ग्यारह नंबर की बात करें तो the fact function in M X Excel belongs to the dash category, यानी एम एक्स एक्सेल की बात कहा जा रहा है कि जो फैक्ट फंक्शन होता है M X Excel belong to, वो किस नंबर के साथ जो है वो कैटेगरी के साथ बिलोंग करता है। तो इसका जो है आंसर आपको मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्रिक जो है वो आपको हो जाएगा। मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्रिक जो है वो आपको इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये लॉजिकल डेटाबेस और इंफॉर्मेशन जो है वो आपको नहीं होगा। इस तरह से ये जो है वो आपको नहीं होगा, ये आपका सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि with respect to mail merge which one of the following is the not default file in the level, यानी मेल मर्ज के जो है वो आपको बात किया जा रहा है कि mail merge which one of the following, यानी इसमें से कौन सा है जिसको not default file in a level, यानी ये डिफॉल्ट फील्ड में लेवल का जो है वो आपको नहीं यूज किया जाता है। तो आप यहाँ पे पिन जो है इसका करेक्ट आंसर है, सिटी, ईमेल एड्रेस और लास्ट नेम जो है वो आपको गलत हो जाएगा। इस तरह से इसका पिन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट तेरह नंबर की बात करें तो कह रहा है कि दी कर्नल इज डैश, ये कर्नल जो है वो आपको क्या है, तो पहला option software part inside the hardware ये नहीं होगा। The central part of the operating system, यानी ये कर्नल जो होता है वो आपको the central part of the operating system जो है वो आपको इसका कर्नल का यानी तेरह नंबर का जो है वो आपको आंसर हो जाएगा correct answer. The CPU and IO controller नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। इस तरह से ये आपको दी कर्नल इज ए, है ना, the kernel central part of the, तो इस तरह से दी कर्नल इज क्या होगा, कर्नल को हम लोग the central part of the operating system के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Which of the following is not a correct option to the save change made in an existing worksheet to you have open and work in the MS Excel। यानी कह रहा है कि MS Excel में आपको इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो आपको following not a correct option, इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो सही नहीं है, है ना। तो इस तरह से चौदह नंबर क्वेश्चन में आपको बताया जा रहा है कि which of the following is not a correct option, इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट नहीं है। जो सेव द चेंज मेड, ये एम एस एक्सेल में जो है वो सेव एंड चेंज मेड को जो है वो एग्जाइटिंग वर्कशीट में आप नहीं कर सकते हैं। Open and work with M S Excel, यानी आप नहीं उसको खोल सकते हैं और नहीं उस पर आप कोई काम कर सकते हैं। तो अल्ट प्लस एस के द्वारा जो है वो आपको किया जाता है एम एस एक्सेल में। इस तरह से फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ जो है वो गलत हो जाएगा और इसका करेक्ट आंसर आपको ये हो जाएगा दो नंबर अल्ट प्लस एस। इस तरह से नेक्स्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं पंद्रह number question, which of the following is a valid method to the start M S Word. यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप एम एक्स वर्ड को एम एक्स वर्ड को आप किस तरह से ओपन कर सकते हैं, इसका जो है वो वैलिड मेथड जो है वो आपको सबसे अच्छा तरीका क्या है। तो right clicking on M S Word icon and pressing back space key, इस तरह से। इसके बाद selecting M S Word icon and pressing delete key, ये भी गलत, ये भी गलत हो गया। इस तरह से single clicking the M S Word icon and desktop, ये भी गलत। तो यहाँ पे डबल क्लिक जो है वो आपको एम एक्स वर्ड पे करना है, आइकन पे और डेस्कटॉप पे। तो इस तरह से आप जब उसका आइकन रहेगा एम एक्स वर्ड का तो आप डबल क्लिक जैसे ही करेंगे तो वे हमारा ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट, तो नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं सोलह number question, a loader is a responsible for. ये लोडर जो है वो आपको किसका रिस्पॉन्सिबल होता है, लिंकिंग द ऑब्जेक्ट फाइल नहीं होगा, लोडिंग द हेडर फाइल भी नहीं होगा, एडिटिंग द सोर्स फाइल ये भी नहीं। इसका loading program code for disk for memory of existing, तो इसका चार नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम सत्रह नंबर की बात करें तो the to protect the structure of M S Excel Word workbook you should select the protect option after clicking on the dash tab. यानी इसको हम एम एस एक्सेल 2016 में जो वर्कबुक होगा उस पर हम क्या चीज़ को क्लिक करके हम इसको प्रोटेक्ट का स्ट्रक्चर जो है वो आपको कर सकते हैं। तो यहाँ पे रिव्यू का जो है वो आपको जो रिव्यू टैब है उसमें आप जा करके इसको हम कर सकते हैं यहाँ पे structure of M S Excel 2016 के वर्कबुक में। तो नेक्स्ट इस तरह से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट 18 नंबर क्वेश्चन में आप देख सकते हैं in M S Excel dash for copy copying multiple formula in consecutive row in multiple row elsewhere. तो यहाँ पे इसका correct answer select desire row and press control plus C follow by control plus V, इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 19 नंबर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं a hardware device can be add through the, यानी हार्डवेयर जो डिवाइस है उसको हम किस तरह से ऐड कर सकते हैं, तो कंट्रोल प्लस पैनल के अनुसार जो है वो आपको ये हार्ड हार्ड ड्राइव जो होता है, हार्ड ड्राइव डिस्क, उसको हम डिवाइस को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं 20 नंबर क्वेश्चन में, while formatting a row under cell size in adding to row height which of the following option is also available in M S Excel 2016। यानी कह रहा है कि कौन सा फॉर्मेट जो है वो आपको जिसमें रो का सेल का साइज और एडिशन टू रो हाइट ये सब जो है वो हम चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से इसका आंसर जो है वो एम एस एक्सेल 2016 में इसका सेल का size, under row, additional addition row height, ये लोग ये सब जो है वो हम ऑटो फिट रो हाइट पे जाकर के हम आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं in M S Word use dash to clear all formatting in a selected text, यानी एम एस वर्ड में जो है वो आप किस प्रकार से क्लियर जितना भी फॉर्मेटिंग सेल्स है उसको हम क्लियर कर सकते हैं। तो कंट्रोल प्लस स्पेस बार को दबाएंगे तो जितना भी रहेगा वो हमारा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं 22 में कह रहा है कि दी एड्रेस 202, 121, 75 और 96 is a dash IP address, यानी ये आईपी एड्रेस जो है वो आपको कौन सा ग्रुप का है, क्लास बी का, क्लास डी का, क्लास ए का और क्लास सी का। तो आप यहाँ पे इसको रट लेंगे, ये बार बार पूछा जाने वाला जो है वो आपको क्वेश्चन है। यहाँ पे 202, 121.75.96 जो है वो आपको क्लास सी का जो है वो आपको ग्रुप है। तो इस तरह से ये आईपी एड्रेस जो है वो आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तेईस नंबर में in M S Word 2016 click dash to protect a file with password, यानी कह रहा है कि एम एस वर्ड 2016 में आप कौन सा ऑप्शन को क्लिक करके और उसमें प्रोटेक्ट फाइल पे जो है वो आप पासवर्ड लगा सकते हैं। तो ये फाइल मेनू में जाकर के हम इसको जो भी एम एस वर्ड में आप पासवर्ड का जो है वो लगा सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से व्यू मेनू, टूल्स मेनू और होम मेनू में न जाकर के आपको इसका राइट आंसर फाइल मेनू जो है वो आपको हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं ट्वेंटी का। तो 24 नंबर में आप देख सकते हैं कह रहा है कि what could be the maximum font size the can be selected from the font size drop down list and M S Excel worksheet cell, यानी इसका मैक्सिमम जो फ्रंट का साइज है यहाँ पे आपको सेलेक्ट जो फ्रंट का साइज है वो आपको कितना तक हम उसको बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम साइज जो है वो उसका फ्रंट का। तो ये आपको 72 जो है होता है वो आपको एम एस एक्सेल में आप वर्कशीट का जो सेल का जो साइज है फ्रंट का आप बढ़ा सकते हैं। टोटल कितना, 72 तक, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आप 72 तक जो है वो आप बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट बात करें 25 नंबर की, तो 25 में आप देख सकते हैं, तो नेक्स्ट यहाँ 25 में आप देख सकते हैं what happen when you keep on typing a long word ignoring the right margin in M S Word. तो इसका सही आंसर हो जाएगा the word that does not fit in move to next line automatically. इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा। 26 में एम एस एक्सेल 2016, which of the following is not a valid cycle option under the smart art group. कह रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 में आपको ये साइकिल ऑप्शन में स्मार्ट आर्ट ग्रुप में जा करके कौन सा जो है वो इसका ऑप्शन जो है वो वैलिड नहीं है। तो इस तरह से इसका gear, text cycle, break cycle, multi directional cycle, ये फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ जो है वो इसका गलत है। इसका राइट आंसर ब्रेक साइकिल जो है वो आपको होता है स्मार्ट आर्ट ग्रुप में। इस तरह से 27 में आप देख सकते हैं where are the worksheet names display on the M S Excel screen, यानी कह रहा है कि कहाँ पे आपको वर्कशीट नाम जो है वो डिस्प्ले होता है एम एस एक्सेल दो हज़ार, एम एस एक्सेल स्क्रीन पे। तो यहाँ बटन के जो है वो आपको लेफ्ट में इसका नाम जो है वो देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट 28 की बात करें तो which of the following device is mostly use for gaming purpose. देख सकते हैं 28 में कह रहा है कि कौन सा डिवाइस का यूज जो है वो मोस्टली हम गेम खेलने के लिए करते हैं। तो टच स्क्रीन, कीबोर्ड, माउस नहीं होगा, ये सब जो है वो आपको कंप्यूटर पे लिखने, टच स्क्रीन से आप टच करने के लिए, कीबोर्ड से टाइप करने के लिए और माउस से जो है वो मॉनिटरिंग करते हैं। यहाँ पे जॉय स्टिक जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जॉय स्टिक से जो है वो आप कंप्यूटर पे गेम खेलने के काम करते हैं, तो इसलिए इसका 28 का 4 नंबर जॉय स्टिक सही हो जाएगा। 29 में आप देख सकते हैं which of the following bus है ना is usually use to connect memory device. कौन सा बस, बस का जो है वो यूज हम कनेक्ट करते हैं मेमोरी डिवाइस में। तो यहाँ पे आप पीसीआई आना है ना, इसका सही answer RPI, CBI, PCI, RTI नहीं होकर के यहाँ 3 नंबर जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पीसीआई। इस तरह से नेक्स्ट थर्टी, तीस नंबर की बात करें तो which, which logical operation is not available under formulas in M S Excel. कह रहा है कि कौन सा लॉजिकल फार्मूला जो है वो है ना एम एस एक्सेल में अवेलेबल नहीं है, तो ये इल्स जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, एंड और नॉट जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा, ये इल्स जो है वो आपको नहीं है अवेलेबल। नेक्स्ट 38 की बात करें तो एम एस एक्सेल 2016 provide their option for margin setup under the page layout menu exiting the custom step identify them, यानी इस तरह से कह रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 में जो प्रोवाइड है 3 ऑप्शन फॉर मार्जिन सेटअप के लिए है ना, यहाँ पे 3 ऑप्शन जो है वो मार्जिन में सेटअप, सेटअप करने के लिए दिया जाता है under the page layout menu में, तो वो कौन सा है, तो यहाँ पे नॉर्मल, वाइड एंड नैरो जो है वो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 32 में आप देख सकते हैं choose the odd item among the following option. यहाँ पे आपको जो अलग है उसको चूज करना है, एरियल, बोल्ड, अंडरलाइन और इटैलिक। तो सबसे अलग जो है वो आपको एरियल हो जाएगा। बोल्ड से आपको जो भी टेक्स्ट रहता है उसको बोल्ड किया जाता है, अंडरलाइन किया जाता है, या उसका उसका फ्रंट चेंज है ना इटैलिक कर सकते हैं। लेकिन ये एरियल जो है वो सबसे अलग है, तो इसका आंसर एरियल हो जाएगा। नेक्स्ट हम तैंतीस नंबर की बात करें तो यहाँ पे use dash for selecting the entire text and image, यानी जो भी है उसको हमको ऑल सेलेक्ट करना है तो वो कंट्रोल ए से जो है वो हम है ना ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो टेक्स्ट हो या इमेज हो एम एक्स वर्ड में। तो इसका सही आंसर आप कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं। Control E, F one, shift A नहीं, आपको जब कंट्रोल ए यानी ऑल सेलेक्ट करना है, चाहे वो इमेज हो है ना या फिर टेक्स्ट हो, इंटायर यानी सभी को, तो हम कंट्रोल ए से करते हैं। नेक्स्ट थर्टी फोर की बात करें तो कह रहा है कि pyramid is an option under the smart art in M S Excel दो हज़ार सोलह, how many types of pyramid are available, यानी ये एम एस एक्सेल 2016 में आपको कह रहा है कि पैरामिड जो ऑप्शन है स्मार्ट आर्ट में वो कितना टाइप्स का है, तो यहाँ पे एक ही टाइप्स का जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा एक, है ना, चार तीन दो नहीं, इसका पैरामिड का जो टाइप्स है स्मार्ट आर्ट में एम एस एक्सेल 2016 में वो आपको सिंगल ही, तो इस तरह से इसका तीन नंबर आंसर हो जाएगा। पैंतीस में use of the set of different times of present each side, तो इसका साइड ट्रांजिशन बटन हो जाएगा। इस तरह से छत्तीस में the set new time and date you may use the, यानी नया डेट और टाइम जो है वो आप किस प्रकार से कौन से पैनल में जाके करते हैं, तो कंट्रोल पैनल में जाके आप नया डेट और टाइम सेट कर सकते हैं। थर्टी सेवन में आप देख सकते हैं a worksheet cell is formatted to display percent with three decimal point, what will be display if you point value is है ना one two three point four five six seven in that cell. तो यहाँ पे one two three point four five six seven जो है वो आपको यानी जो वर्कशीट में सेल में फॉर्मेटेड रहेगा डिस्प्ले पे जो है वो आपको परसेंटेज में भी डेसिमल पॉइंट जो है उसका सेम चीज जो है वो देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले पे। इसी तरह से इस तरह से थर्टी एट में देख सकते हैं कि the dash protocol is use for browsing the W W W, यानी वर्ल्ड वाइड वेब में जो है वो आपको कौन सा प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है, तो एच टी पी पी जो है वो आपको यूज किया जाता है। S N M P, S M T P, F T P नहीं, आपको ये सब गलत है। इसका सही आंसर है ना एच टी टी पी आपको hyper text the protocol is use for browsing W W W में हम लोग एच टी टी पी का यूज करते हैं प्रोटोकॉल का। नेक्स्ट हम बात करें थर्टी नाइन में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं for the margin of data into the main document we use a, यहाँ पे मार्जिन डाटा में जो है वो मेन डॉक्यूमेंट का यूज आप कहाँ करते हैं, तो डाटा सोर्स में करते हैं। चालीस नंबर में click menu to include a table M X Word document, तो इसका आंसर जो है वो आपको इंसर्ट में हो जाएगा, यानी जब हम include a table in M X Word document, यानी आपको जब एम एक्स वर्ड में इंसर्ट कहाँ से आप जो है वो टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, तो इंसर्ट टैब में जाके आप टेबल को भी इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट फोर्टी वन की बात करें तो which of the following cell formatting option the text is not available in M Excel, है ना, एम एक्स एक्सेल। यहाँ पे कह रहा है कि सेल फॉर्मेटिंग में कौन सा ऑप्शन है जो टेक्स्ट इज नॉट अवेलेबल है, यहाँ पे है ना, ये ऑप्शन जो है वो फॉर्मेट नहीं अवेलेबल है टेक्स्ट में, एम एक्स एक्सेल में, तो इसका जो है वो स्टैंडर्ड इटैलिक जो है वो आपको नहीं मिलेगा। बोल्ड, बोल्ड इटैलिक और इटैलिक जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये है ना स्टैंडर्ड इटैलिक जो है वो आपको नहीं मिलेगा। तो इस तरह से इसका चार नंबर आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट, तो दोस्तों इस तरह से 42 जो है वो आपको देख सकते हैं, USB 2.0 supports the highest transfer rate of, यानी जो यूएसबी होता है है ना वो सपोर्ट करता है हाईएस्ट ट्रांसफर, यानी उसका स्पीड जो होता है वो कितना तक जा सकता है हाईएस्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 480 में है ना एमबी है ना बीट पर सेकंड जो है वो आपको इसका स्पीड जा सकता है यूएसबी का, चार सौ एम है ना अस्सी एमबी है ना पर सेकंड। तो दोस्तों नेक्स्ट 43 की बात करें तो if we select the following list, यहाँ पे आप देख सकते हैं zero zero one one two four three nine जब हम सेलेक्ट करते हैं list and create a smooth line scatter scatter chart then what will be the shape of the curve in the Excel sheet. यानी कह रहा है कि जब हम इस तरह से लिस्ट तैयार करते हैं और ये एक्सेल शीट में है ना लाइन स्केटर चार्ट के माध्यम से, तो वो कैसा जो है वो आपको आकार लेगा, तो ए परबला जो है ना परवल का आकार जो है वो आपको ले लेगा। Straight line, circle and ellipse जो है वो आपको नहीं होगा, है ना, ए परवल वाला जो है वो आपको इसका लिस्ट है ना बन जाएगा आकार, ए परबला। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं 44 में find the odd one of the following option, यहाँ पे ऑड को पहचानना है, H T T P, S A P, F T P और एस एम टी पी, ये सब जो है वो आपको हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, S N S A P, इस तरह से F T P, S M T P, ये सब जो है वो आपको अलग है, सबसे भिन्न जो है वो आपको एस ए पी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट 45 की बात करें, 45 नंबर क्वेश्चन की, तो कह रहा है कि एक compiler usually employs dash phase to convert the source file of machine code. यहाँ पे कंपाइलर की बात किया जा रहा है कि जो कंपाइलर का यूज करते हैं एम्प्लॉयज के लिए, तो वो इसका कितना फेज जो है वो कन्वर्ट होता है सोर्स फाइल में मशीन में। तो इस तरह से ये 6 जो है वो है ना फेज जो है वो कन्वर्ट करता है। 2 गलत हो जाएगा, 4 भी नहीं होगा, 3 भी नहीं होगा, 6 जो है वो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम 46 की बात करें, कह रहा है कि in mail merge the select select starting document has through है ना 3 ऑप्शन दीज आर. ये मेल मर्ज में जो सेलेक्ट स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट होता है उसका 3 जो ऑप्शन है वो कौन कौन सा है, use the current document, start a template, इसके बाद start from an existing document. तो ये तीनों ऑप्शन जो है वो इसका हो जाएगा। नेक्स्ट 47, दोस्तों 47 में कह रहा है कि हमको रिसाइज करना है कॉलम का विड्थ को 2.0 सेंटीमीटर, तो उसको हम डिफॉल्ट वैल्यू एम एक्स एक्सेल में किस तरह से सेलेक्ट करेंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा right click the mouse on the column heading and then choose column है ना width option to put the desire value. इस तरह से इसको हम सेलेक्ट कर सकते हैं। 48 नंबर की बात करें तो 48 में देख सकते हैं you need a dash to connect to internet using a telephone line, यानी किस पर किस चीज का आप किस उपकरण का है ना उपयोग करके और इंटरनेट का जो उपयोग करना है वो टेलीफोन लाइन में आप किस मशीन का यानी उपकरण का यूज करके आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मॉडेम को लगा करके और इसमें टेलीफोन में इंटरनेट हम चला सकते हैं।
नेक्स्ट बात करें 49 की, तो कह रहा है कि to get the logo of the है ना organisation appearing automatically in the same position for all the slides in a presentation insert the logo in dash. तो यहाँ पे स्लाइड मास्टर के माध्यम से जो है वो हम इसको इंसर्ट लोगो जो है वो प्रेजेंटेशन में स्लाइडिंग कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन अपीयरिंग ऑटोमेटिकली जो है वो आपको ये पोजीशन ऑल स्लाइड जो है वो प्रेजेंटेशन जो है वो इंसर्ट लोगो में हो जाएगा स्लाइड मास्टर के तरफ से। तो दोस्तों नेक्स्ट हम 50 की बात करें, 50 नंबर क्वेश्चन की, तो proxy server does not offer with the following of following services. तो यहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिंग शेयरिंग जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट इक्यावन की बात करें, M S Excel point use dash to move the next slide in the slide show view, तो इसका राइट एरो जो है वो की हो जाएगा आंसर। बावन, spelling and grammar click can be in है ना initiated by pressing dash in M S Excel. तो ये एफ सेवन का जो है वो हम यूज करके और स्पेल चेक यानी ग्रामर का जो है वो चेक करेक्ट करेक्ट वर्ड जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट हम तिरपन की बात करें तो कह रहा है कि find the odd one out, इसमें से जो है वो जो ऑड है उसको चुनना है भिन्न को। तो ये इंकजेट, डॉट मैट्रिक्स, लेजर, ये सब जो है वो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, इंकजेट, डॉट मैट्रिक्स और लेजर, ये सब जो है वो आपको प्रिंटर का टाइप्स है। लेकिन ये टच स्क्रीन जो है वो आपको ये अलग चीज है, गेम खेलने से संबंधित है, टच है ना, तो ये अलग हो जाएगा। और ये तीनों जो है वो आपको प्रिंटर का टाइप्स है, तो ये सबसे ऑड इसका टच स्क्रीन हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट हम 54 क्वेश्चन की बात करें तो कहा जा रहा है कि in M S Excel 2016 the track changes under review menu has dash option only. तो यहाँ पे टू जो है वो आंसर इसका हो जाएगा, यानी एक्सेल में जो है वो ट्रैक चेंज जो है वो अंडर रिव्यू मेन्यू में हम दो ऑप्शन जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट 55 की बात करें, which of the following operations can be done and protected worksheet in M S Excel 2016। तो यहाँ पे डिलीट द वर्कशीट जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 56 में in mail merge which of the following in invalid data source, तो पावर पॉइंट जो है वो आपको मेल मर्ज में देखने को नहीं मिलेगा डाटा सोर्स के माध्यम से। नेक्स्ट हम 57 की बात करें तो यहाँ पे find the odd one out from the following, यहाँ पे भी आपको जो सबसे अलग है भिन्न है उसको चुनना है। जावा, पाइथन और सी प्लस प्लस जो है वो आपको ये कंप्यूटर लैंग्वेज है, लेकिन ये बूट स्ट्रैप जो है वो अलग चीज है, तो ये सबसे भिन्न जो है वो ऑप्शन इसका हो जाएगा बूट स्ट्रैप। नेक्स्ट हम 58 की बात करें तो इसमें एम एस एक्सेल से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है कि in M S Excel 2016 the protect unprotected option in available under dash menu. तो यहाँ पे आपको ये प्रोटेक्ट अनप्रोटेक्ट ऑप्शन जो है वो आपको एक्सेल में कहाँ कौन सा मेन्यू में दिखेगा, तो आपको रिव्यू मेन्यू में जो है ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट हम 59 की बात करें तो दोस्तों ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन 59 यहाँ आप देख सकते हैं, which of the following facilities is not provided by, provided for Windows XP home version. यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा ऐसा फैसिलिटीज है जो नहीं प्रोवाइड किया जाता है विंडोज एक्सपी होम वर्जन में। तो यहाँ पे automatic software installation and maintenance जो है वो आपको ये विंडोज एक्सपी में आपको देखने को नहीं मिलेगा इसका फैसिलिटी। नेक्स्ट हम 60 नंबर यानी लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं a text overflow issue outside the cell in an M Excel worksheet can be manage with dash option. तो यहाँ पे टैक्स वर्पिंग के माध्यम से जो है वो हम इसको एम एस एक्सेल में जो वर्कशीट का टैक्स रहेगा उसको हम ओवरफ्लो इस तरह से ट्रैप करके हम अपने अनुसार उसको ट्रैप कर सकते हैं टैक्स को। इस तरह से ये टोटल जो है वो 60 क्वेश्चन था। इसके बाद यहाँ पे 10/12/2019 का 12 से 1 का जो है वो आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आज हमने 60 क्वेश्चन यानी ये 10/12/2019 का जो फर्स्ट सीटिंग का क्वेश्चन था उसको हमने देखा। नेक्स्ट वीडियो में हमने आपको बताएंगे इसका 12 से 1 बजे तक का जो सीटिंग में हुआ था एग्जाम, टोटल 60 क्वेश्चन को देखेंगे और विश्लेषण करेंगे। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप जुड़ के और प्राप्त कर सकते हैं। हम आपको दिखाते हैं कि हमने ये टोटल क्वेश्चन जो है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं। अगर आपको चाहिए तो आप मैसेज कीजिएगा, रिक्वेस्ट कीजिएगा, हम फिर से जो है वो आपको पर्सनली सेंड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं विजय टॉक्स ये टेलीग्राम का चैनल है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 10/12 जो 2019 का एग्जाम हुआ था उसका पीडीएफ, 16/12 का, 17/12, 18/12, 19/12, 20/12 और 21/12, यानी टोटल ये 21 तक का है। और एक पीडीएफ में जो है वो आपको एक दिन का 3 सीटिंग में जो एग्जाम हुआ था 60 60 60 यानी 180 क्वेश्चन जो है वो आपको एक पीडीएफ में जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा टोटल 10/12/2019 में। इसी तरह से 16/12/2019 में, तो इस तरह से ये 21/12 तक है। और नेक्स्ट की बात करें और इसके अलावा आप देख सकते हैं 22/12/2019 का, 23/12 का, 24/12 का, 27/11 का और 30/11/2019 का। इसके साथ जो 2023 में बीपीएसएम एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था 5 जुलाई 2023 का, तो उसका भी क्वेश्चन है, तो वो भी आपको मिल जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कंबाइंड पीडीएफ, यानी टोटल जितना भी ये पीडीएफ है सारा का जो है वो कंबाइन करके एक पीडीएफ है 17 एमबी का, तो वो भी आपको लगभग इसमें जितने भी क्वेश्चन है वो आपको इसमें कंबाइन होकर के आपको मिल जाएगा। तो ये विजय टॉक्स टेलीग्राम चैनल है, आप यहाँ से जुड़ करके आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जुड़ के और मैसेज करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे तो आपको जो है वो बिल्कुल फ्री में जो है वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा इस चैनल के माध्यम से।
तो दोस्तों बिल्कुल फ्री में जो है वो आपको सारा प्रीवियस ईयर beltron का जो है वो आपको जो एग्जाम पूछा एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर का, वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा बिल्कुल वो भी फ्री में। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन लोगों का भी तैयारी जो है वो आपको बेहतर हो सके। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के और एक जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।